नमस्कार दोस्तों, Unacademy लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और जिससे जुड़कर कोई भी स्टूडेंट, कोई भी प्रतियोगी छात्र छात्रा वो अपने घर रहकर अपनी परीक्षा की तैयारी कर सकती है या कर सकता है। यदि आप Unacademy से जुड़ते हैं तो Unacademy के द्वारा जो आपको सुविधाएं दी गई हैं उसमें डेली लाइव क्लासेस है, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज है, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस है और अनलिमिटेड एसेस की सुविधाएं और ये बेनिफिट आपको दिया गया है। यदि आप Unacademy को सब्सक्राइब करते हैं, Unacademy से जुड़ते हैं तो इंडिया के टॉप फैकल्टी से परिचित होने का आपको अवसर मिलेगा। उनके ज्ञान, उनके अनुभव का लाभ लेकर आप अपने सिविल सेवा परीक्षा के ड्रीम टारगेट को आप प्राप्त कर सकते हैं। और इस मतलब जो टॉप मोस्ट एजुकेटर हैं उनमें सुदर्शन गुर्जर हैं, मुंडल पटेल हैं, प्रकाश कुमार हैं, मुदित गुप्ता हैं, रोमन सैनी हैं, आयुष सांगी हैं, अमन शर्मा हैं, दीपांशु सिंह हैं, आशीष मलिक हैं। तो ये तमाम जो टॉप मोस्ट एजुकेटर्स हैं, इनके अलावा भी और बहुत सारे हैं जिन उन सारे के ज्ञान और कह लीजिए कि अनुभव का लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप Unacademy से जुड़ेंगे। <clears throat> I am N P Shukla, chairman Apeksha I A S from Prayagraj. I am guiding civil aspirant for the last 17 years for polity and constitution, for prelims and mains examination. I also guide civil aspirant for international relation. I also conduct classes for interview for civil aspirant. Teaching and reading is my passion, my hobby. जैसा कि आपको पता है कि Unacademy जो है वो 15,500 से अधिक कोर्सेस लॉन्च किया है, वो प्रोवाइड कराती है। लेकिन इन कोर्सेस से आप तभी जुड़ पाएंगे और जुड़कर आप तभी लाभ ले पाएंगे जब आप Unacademy को सब्सक्राइब करेंगे। Unacademy ऐप को डाउनलोड करते हुए उसे सब्सक्राइब करेंगे तभी इसका लाभ आपको मिल पाएगा। और इन कोर्सेस के तहत जो आपको बेनिफिट दी गई है उसमें जो कोर्सेस अवेलेबल हैं, polity है, ग्रामर है, सॉरी polity है, गवर्नेंस है, आईआर है, ज्योग्राफी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, एनसीईआरटी समरी है, हिस्ट्री है, ऑप्शनल कोर्सेज हैं, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी है, आर्ट एंड कल्चर है, करंट अफेयर्स हैं, इंडियन इकोलॉजी है, प्रैक्टिस एंड स्ट्रेटजी है, आंसर राइटिंग कोर्सेस। तो ये बहुत सारे कोर्सेस मतलब Unacademy आपको प्रोवाइड कर रही है, लेकिन इन कोर्स का लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप Unacademy से जुड़ेंगे।
अब यदि आप Unacademy से जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको Unacademy ऐप को मतलब सब्सक्राइब करना होगा, डाउनलोड करना होगा। कहाँ पर? आप गूगल के प्ले स्टोर पर जाकर सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें ताकि आप Unacademy से जुड़ सकें और Unacademy द्वारा प्रोवाइड की गई इन सारी सुविधाओं को प्राप्त कर सकें। <clears throat> तो Unacademy के द्वारा जो एक प्लस कार्यक्रम है, जो उसका प्लस कोर्सेज है, उसके तहत अगर आप जुड़ते हैं तो इसमें छः महीने की फीस चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये है, एक साल की फीस उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये है, दो साल की फीस बहत्तर हज़ार रुपये है और तीन साल की फीस नब्बे हज़ार रुपये है। लेकिन यदि आप मेरे कोड एन पी एस टेन के तहत इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो इस फीस में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे जो छः मंथ महीने की फीस है, जो चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये है, ये फीस कम होके आपकी छत्तीस हज़ार चार सौ पचास रुपये हो जाएगी। इसी प्रकार जो बारह महीने की फीस उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये है, ये फीस आपकी घट के चौवालीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। जो दो साल की फीस बहत्तर हज़ार रुपये है, ये घटकर चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये हो जाएगी। और जो फीस तीन साल की है, जो नब्बे हज़ार है, वो घटकर इक्यासी हज़ार रुपये हो जाएगी। मतलब लेकिन ये छूट लेने के लिए, सुविधा लाभ लेने के लिए आपको मेरे कोड एन पी एस टेन का यूज करना होगा, इस्तेमाल करना होगा। इसी प्रकार यदि Unacademy द्वारा प्रोवाइड आप आइकॉनिक प्रोग्राम से जुड़ते हैं, आइकॉनिक प्रोग्राम से जुड़ने का तात्पर्य है कि जो प्लस के तहत सुविधाएं दी गई हैं वो आइकॉनिक के तहत सुविधाएं बहुत विस्तृत हो जाती हैं, बहुत बड़ी हो जाती हैं। और इसका जो फीस स्ट्रक्चर बनाया गया है, इसमें एक बड़ी सुविधा जिसे आपको स्पेशली मेंटर की सुविधा दे दी जाती है और वो आपको स्पेशली गाइड करता है। इसमें जो है एक साल की फीस चौहत्तर हजार पाँच सौ रुपये है, दो साल की फीस एक लाख पंद्रह हजार सात सौ पचास रुपये है और तीन साल की फीस एक लाख इक्यावन हजार सात एक लाख तिरपन हजार सात सौ पचास रुपये है। लेकिन यदि आप मेरे कोड एन पी एस टेन के तहत इस कोर्स को सब्सक्राइब करते हैं, इस कोर्स से जुड़ते हैं, तो इसमें आपका टेन परसेंट का छूट मिल जाएगी। जैसे जो बारह महीने की फीस चौहत्तर हजार पाँच सौ रुपये है, वो फीस आपकी सड़सठ हजार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। जो दो साल की फीस एक लाख पंद्रह हजार सात सौ पचास रुपये है, ये फीस एक लाख चार एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपये हो जाएगी। इसी प्रकार जो तीन साल की फीस है वो एक लाख तिरपन हजार सात सौ पचास है, वो फीस आपकी एक लाख अड़तीस हजार तीन सौ पचहत्तर रुपये हो जाएगी। लेकिन ये छूट लेने के लिए आपको मेरे कोड एन पी एस टेन को यूज करना होगा, इसके माध्यम से जुड़ना होगा। अब Unacademy जो है वो जो तमाम कोर्सेस लॉन्च की हुई है उसमें सिक्स मंथ बैच कोर्स है फॉर UPSC एंड सीएसई के लिए, और कंप्लीट वन ईयर बैच कोर्सेस है फॉर UPSC CSE 2022 के लिए। इसी प्रकार complete two years GS batch course है फॉर UPSC CSE 2023 के लिए। एनसीईआरटी बैचेस फॉर UPSC CSE जो प्रीलिम्स का बैच है। तो ये तमाम कोर्स जो है वो Unacademy के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। आप इनसे जुड़ सकते हैं और Unacademy द्वारा प्रोवाइड सुविधा का लाभ आप ले सकते हैं। इसी प्रकार अगर आप Unacademy के द्वारा एक जो बेहतरीन प्रोग्राम लॉन्च किया गया है उसमें ये है कि अगर आप UPSC CSE जीएस के लिए आइकॉनिक प्रोग्राम के साथ ऑप्शनल कोर्स का प्लस प्रोग्राम लेते हैं तो इसकी जो फीस है, मतलब यहां पर यूं कह लीजिए कि ऑप्शनल और जीएस दोनों को मिला के इंडिविजुअल जो आइकॉनिक के द्वारा सुविधाएं दी गई हैं वो यहां पर दी जाएंगी जीएस के संदर्भ में, और प्लस के तहत जो ऑप्शनल की सुविधाएं हैं वो दोनों मिला के एक कंबाइंड सुविधा आपको दी गई है, जिसमें ट्वेल्व मंथ की फीस जो है वो अट्ठासी हजार सात सौ पचास रुपए निर्धारित की गई है, और टू इयर्स की फीस जो है वो एक लाख इकतीस हजार पांच सौ दस रुपए तय की गई है। थ्री इयर्स की फीस जो है एक लाख सड़सठ हजार दो सौ बीस रुपए दी गई है। लेकिन इसमें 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 सुविधा आपको ये दी गई है, इसमें सुविधा आपको बड़ी ये दी गई है कि इसमें आपको जीएस का जो आइकॉनिक प्रोग्राम है उसके तहत जो फैसिलिटी मिलती है वो पूरी शामिल होगी, और प्लस अकेडमी प्लस के तहत जो ऑप्शनल के जो सुविधाएं हैं वो आपको मिलती रहेंगी। इसी प्रकार यदि आप केवल UPSC CSE GS plus UPSC CSE optional का मतलब ऑप्शनल को सब्सक्राइब करते हैं, इसके तहत जुड़ना चाहते हैं, तो इसकी एक साल की फीस सत्तर हजार एक सौ तीन रुपए है, दो साल की फीस निन्यानवे हजार छह सौ अस्सी रुपए है, तीन साल की फीस एक लाख इक्कीस हजार दो सौ रुपए डिसाइड की गई है, निर्धारित की गई है। कल मैंने चर्चा किया था अनुसूची के बारे में। अनुसूची क्या है, अनुसूची का तात्पर्य क्या है, इसकी महत्ता क्या है, और हमने इसमें देखा था कि भारतीय संविधान में कुल मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी, आठ अनुसूचियां थी जो विभिन्न संविधान संशोधनों के द्वारा इनकी संख्या को बढ़ाया गया। कब कब बढ़ाया गया, किस किस संविधान संशोधन के बढ़ाया द्वारा बढ़ाया गया, इनके बारे में हमने एक डिटेल चर्चा आपसे कल किया था। और शायद हमने आपसे चर्चा की थी वो छठी अनुसूची तक, सातवीं अनुसूची के बारे में शायद हमने यहाँ तक को चर्चा किया था कि सातवीं अनुसूची में जो तीन सूचियों का प्रावधान है, इन तीन सूचियों के सम्मिलित प्रावधान को कहाँ से लिया गया। तो इस पर मैंने बताया था कि तीन सूचियों का प्रावधान जो है वो सम्मिलित रूप से भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से, इंडिया गवर्नमेंट एक्ट 1935 से लेकर इसे संविधान में शामिल किया गया था। तो वर्तमान में जो मतलब सातवीं अनुसूची है, इस सातवीं अनुसूची में जो तीन सूचियां हैं, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची और राज्य सूची की अवधारणा मैंने आपको चर्चा किया था कि इसे कनाडा से प्रेरित होकर शामिल किया गया है। समवर्ती सूची की अवधारणा को ऑस्ट्रेलिया से प्रेरित होकर संविधान में शामिल किया गया है, जबकि तीनों सूचियों की <clears throat> सम्मिलित अवधारणा को भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से प्रेरित होकर भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। तो आइए डिटेल हम देखते हैं कि संघ सूची में कितने विषय हैं, कैसे विषय हैं, उन विषयों की प्रकृति नेचर क्या है या उन्हें वर्गीकृत करने का आधार क्या है, <clears throat> राज्य सूची में क्या है और समवर्ती सूची में क्या है। <clears throat> तो संघ सूची में पहली बात तो उन विषयों को शामिल किया गया है जिनकी प्रकृति, जिनका स्वरूप, जिनका नेचर राष्ट्रीय महत्व का है। ऐसे विषयों को शामिल किया गया है जिसके बारे में पूरे देश में जिसकी महत्ता हो, उसके बारे में जो कानून बनाया जाए उस कानून की महत्ता, उसका इंपॉर्टेंस पूरे देश के लिए जरूरी हो। तो ऐसे विषय को राष्ट्रीय महत्व का विषय कहा गया है। तो संघ सूची में राष्ट्रीय महत्व के विषयों को शामिल किया गया है और आरंभ में सत्तानवे मतलब 97 विषयों को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित किया गया था, किंतु वर्तमान में इस सूची में कुल 100 विषय हो गए हैं। मतलब 100 विषयों को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित करते हुए उसे संघ सूची या यूनियन लिस्ट या सेंट्रल लिस्ट में शामिल किया गया है। अब संघ सूची में कहा गया है इसके बारे में कि संघ सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की अनन्य शक्ति, एक्सक्लूसिव पावर इंडियन पार्लियामेंट को प्राप्त है, भारतीय संसद को प्राप्त है। मतलब भारतीय संसद जो कह लीजिए कि सेंट्रल लेजिस्लेचर बॉडी है, लेजिस्लेचरी बॉडी है, संसद जो है जो संघ का कानून बनाने वाला निकाय है उसको दिया गया है, क्योंकि इन विषयों का उल्लेख संघ सूची में, यूनियन लिस्ट में किया गया है। तो यूनियन लिस्ट में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की अनन्य का मतलब है कि किसी और अन्य को किसी भी स्थिति में संघ सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति नहीं दी गई है। मतलब संघ सूची में जो भी वर्तमान में सौ विषय हैं, इन विषयों पर कानून बनाने की शक्ति केवल और केवल केंद्र को प्राप्त है, भारतीय संसद को प्राप्त है। भारतीय संसद ही उस पर कानून बना सकती है। किसी और को किसी भी स्थिति में संघ सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने का अधिकार नहीं दिया गया है। तो ये पहली लिस्ट थी जिसे हम यूनियन लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट, संघ सूची या केंद्रीय सूची के नाम से भी जानते हैं। अब सातवीं अनुसूची की जो सेकंड लिस्ट है, जो दूसरी लिस्ट है, जिसे राज्य सूची के नाम से जाना जाता है, जिसे स्टेट लिस्ट के नाम से जाना जाता है। तो स्टेट लिस्ट में कैसे विषय रखे गए हैं? स्टेट लिस्ट में राज्य सूची में उन विषयों का उल्लेख किया गया है जिनकी महत्ता मतलब स्थानीय है, जिसकी क्षेत्रीय महत्ता है, मतलब जो स्थानीय महत्व के विषय हैं, जिनकी उपयोगिता, जिनकी उपादेयता किसी क्षेत्र विशेष के लिए है, ऐसे विषयों को राज्य सूची में रखा गया है। और मूल संविधान में राज्य सूची में कुल छाछठ विषयों का प्रावधान किया गया था। कुल छाछठ विषयों का, 66 विषयों का उल्लेख किया गया था राज्य सूची में। लेकिन आगे चलकर बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा इस सूची के पांच प्रमुख विषयों, उसमें शिक्षा, वन, जंगली जानवर व पक्षियों की रक्षा, माप तौल, परिवार नियोजन व जनसंख्या नियंत्रण जैसे यही पांच विषय बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा राज्य सूची से रिप्लेस करते हुए, राज्य सूची से हटाते हुए उनको समवर्ती सूची में शामिल कर लिया गया। इस प्रकार वर्तमान में राज्य सूची में जितने जो विषय उल्लिखित हैं उनकी संख्या 61 हो गई है, इकसठ हो गई है। अब राज्य सूची में दिए गए विषयों पर साधारणतया, सामान्यतया मतलब जनरली कानून बनाने की शक्ति राज्य विधानमंडलों में निहित है, राज्य के लेजिस्लेचर बॉडी में निहित है, राज्य का जो विधि निर्मात्री निकाय है, जो विधि बनाने वाली संस्था है, उसको दिया गया है। किंतु कुछ विशेष परिस्थितियों में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति संसद को भी प्राप्त हो जाती है। अब आप देखिए, यही फर्क है यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट में। यूनियन लिस्ट में जो विषय दिए गए हैं उनमें कहा गया कि कानून बनाने की अनन्य शक्ति, एक्सक्लूसिव पावर केवल सेंट्रल को है, केवल संसद को, केवल इंडियन पार्लियामेंट को है।
किसी अन्य को किसी भी स्थिति परिस्थिति में नहीं है। लेकिन जो विषय राज्य सूची में रखे गए हैं उन विषयों के बारे में प्रावधान है कि साधारणतः, मतलब generally in the general way, तो उस पर कानून राज्य ही बनाएगा। कहने का मतलब है कि जब देश की शासन व्यवस्था सामान्य तौर तरीके से संविधान के प्रावधानों के तहत चल रही है, देश के समक्ष कोई संकट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, सब कुछ देश बाहर से या भीतर से सब कुछ ठीक ठाक है, तो ऐसी स्थिति में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति राज्य के पास है। लेकिन संविधान निर्माताओं के द्वारा कुछ ऐसी विशिष्ट परिस्थितियों की कल्पना भी की गई, कुछ विशेष परिस्थितियों की कल्पना भी की गई, जिन परिस्थितियों में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र को मिल जाती है, केंद्र को मिल जाती है। ये व्यवस्था थोड़ा सा अंतर अंतर्विरोध पैदा करती है कि जब संघात्मक व्यवस्था है और संघात्मक व्यवस्था इस प्रिंसिपल पर काम करती है कि जो आपके विषय आप उस पर काम करो, जो आपके विषय आप उस पर काम करो, तो वो विशिष्ट परिस्थितियां जो राज्य सूची में दिए गए विषयों पर काम करने का अधिकार, कानून बनाने का अधिकार केंद्र को दे रही हैं, तो ये प्रावधान यकीनन मतलब फेडरल प्रिंसिपल के अगेंस्ट प्रतीत होते हैं, फेडरल प्रिंसिपल के विरुद्ध प्रतीत होते हैं। लेकिन चूंकि अब संविधान निर्माताओं ने ये प्रावधान क्यों किया, ये प्रावधान करने के पीछे क्या कारण था, तो आप जानते हैं कि संविधान जिस समय बन रहा था उस समय भारत की सामाजिक आर्थिक स्थिति कुछ ऐसी थी, भारत की भौगोलिक परिस्थिति कुछ ऐसी थी, जिसकी वजह से उन्हें एक शक्तिशाली केंद्र की आवश्यकता महसूस हुई। इसीलिए संघात्मक सिद्धांत फेडरल प्रिंसिपल को अपनाते हुए भी उन्होंने एक शक्तिशाली केंद्र को स्थापित करने के उद्देश्य से संविधान में बहुत सारे ऐसे प्रावधान किए जो संघात्मक शासन प्रणाली के विरुद्ध प्रतीत होते हैं, संघात्मक शासन प्रणाली के अगेंस्ट वो लगते हैं। लेकिन चूंकि हमारी परिस्थितियों की मांग ऐसी थी, उन्हीं मांग को देखते हुए, उसी नीड्स, उसी आवश्यकता को देखते हुए संविधान निर्माताओं ने संघात्मक सिद्धांत के विरुद्ध जाते हुए ये प्रावधान किए। तो उसी प्रावधानों में एक प्रावधान ये भी है कि कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति संसद को प्राप्त हो जाती है। और ये शक्ति संसद को कैसे मिलेगी? भाई संविधान दे। संविधान के देने का मतलब है संविधान के अनुच्छेद में ये प्रावधान किया गया हो, वो अनुच्छेद संसद को ये पावर दे रहा हो कि भाई राज्य सूची में दिए गए विषयों पर इन आधारों पर, इन कारणों की वजह से आप कानून बना सकते हो। तो उन अनुच्छेदों का अगर हम जिक्र करें तो उसमें पहला अनुच्छेद है आर्टिकल 249, अनुच्छेद दो सौ उनचास।
अनुच्छेद दो सौ उनचास, अनुच्छेद दो सौ पचास, अनुच्छेद दो सौ बावन, अनुच्छेद दो सौ तिरपन तथा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, ये भारतीय संविधान के पांच ऐसे अनुच्छेद हैं जो राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति एक विशिष्ट स्थिति में, एक विशिष्ट परिस्थिति में केंद्र को देते हैं, संसद को देते हैं। संघ सूची में अनन्य कोई नहीं बनाएगा, इसलिए राज्य सूची में साधारणतया कानून बनाने की शक्ति राज्य विधानमंडलों को दी गई है। इस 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 बात का उल्लेख किया गया। साधारणतया का मतलब है जब कुछ ठीक ठाक चल रहा हो। तो अनुच्छेद दो सौ उनचास में वो कौन से आधार बताए गए हैं जिस आधार पर राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति संसद को हासिल हो जाती है। तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 249 में इस बात का उल्लेख किया गया है, इस बात का प्रोविजन किया गया है कि राष्ट्रीय हित में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति संसद को हासिल होगी। लेकिन संसद को कानून बनाने की शक्ति कैसे हासिल होगी? ये शक्ति संसद को राज्यसभा प्रदान करती है, जो राज्यसभा स्वयं संसद का एक, एक अंग है, संसद का एक अंग है, संसद के एक सदन है। तो दो सौ उनचास में कहा गया है कि यदि किसी समय राज्यसभा राज्य सूची में दिए गए विषयों में से किसी विषय को अपने कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित व मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से एक संकल्प पारित करके उसे राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित कर दे, ये, ये इंटेंशन क्लियर कर दे, ये अभिप्राय क्लियर कर दे कि अमुक विषय जो राज्य सूची में रखा गया है लेकिन कुछ विशिष्ट परिस्थिति में उसकी महत्ता राष्ट्रीय हो गई है, तो बेशक वो विषय राज्य सूची का है, उस पर कानून बनाने की शक्ति संसद को मिल जाती है। तो संसद को राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति कौन प्रोवाइड कर रहा है? अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत राज्यसभा कर रही है कि ये राज्यसभा का स्पेशल पावर है, ये राज्यसभा की एक बड़ी शक्ति है। आप जानते हैं कि राज्यसभा और लोकसभा का जो काम है, संसद का जो काम है, उस काम करने में जो कानून बनाने का काम है, उस कानून बनाने के काम में लोकसभा की शक्तियां राज्यसभा की तुलना में बहुत विस्तृत हैं, लेकिन संविधान के द्वारा राज्यसभा को कुछ ऐसी शक्ति दी गई है जो लोकसभा को नहीं दी गई है। उसी में से एक शक्ति है अनुच्छेद दो सौ उनचास के द्वारा जो दी गई है कि राज्यसभा यदि अपने कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित व मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से यह संकल्प पारित कर दे कि राज्य सूची में उल्लिखित किसी विषय की महत्ता राष्ट्रीय हो गई है, वो राष्ट्रीय महत्व का विषय हो गया है, इस प्रकार का संकल्प पारित कर दे तो राज्यसभा के इस संकल्प के अनुसरण में उस विषय पर संसद को कानून बनाने की शक्ति हासिल हो जाती है, जबकि वो विषय राज्य सूची का है। तो इस प्रकार अनुच्छेद दो सौ उनचास राष्ट्रीय हित में राज्य सूची में दिए गए किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति संसद को प्रोवाइड कर देता है, संसद को प्रदान कर देता है। इसी प्रकार भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ पचास भी एक विशिष्ट स्थिति में राज्य सूची में उल्लिखित किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल को प्रोवाइड करता है, सेंट्रल को प्रदान करता है। तो अनुच्छेद दो सौ पचास में क्या कहा गया है? अनुच्छेद दो सौ पचास में कौन सा आधार लिया गया है जिस आधार के कारण राज्य सूची में दिए गए विषय पर, राज्य सूची में उल्लिखित किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल को मिलती है, केंद्र को मिलती है, संसद को मिलती है। तो अनुच्छेद दो सौ पचास में इस बात को स्पष्ट किया गया है, इस बात का स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि यदि किसी समय देश में अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा जारी की गई हो, आप जानते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रपति को शक्ति देता है कि युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर देश के समक्ष कोई संकट पैदा हो गया हो तो ऐसे संकट से निपटने के लिए भारत की व्यवस्था को परिवर्तित कर दिया जाता है, भारत के संघात्मक सिद्धांत का त्याग कर दिया जाता है और सारी की सारी शक्ति सभी विषयों के बारे में कानून बनाने की अंतिम शक्ति केंद्र को मिल जाती है ताकि संकट से चुनौतीपूर्ण ढंग से निपटा जा सके। तो तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि राष्ट्रपति उन परिस्थितियों में जैसे युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, भारत का किसी देश के साथ युद्ध छिड़ गया हो, बाह्य आक्रमण मतलब युद्ध का मतलब वार, बाह्य आक्रमण दूसरा आधार, बाह्य आक्रमण मतलब एक्सटर्नल एग्रेशन, मतलब कोई विदेशी राज्य भारत के प्रति एक आक्रामक कार्रवाई का मन बना रहा हो, उसके मन में इस तरह की बातें चल रही हो और भारत को महसूस हो जाए, राष्ट्रपति को यह प्रतीत हो जाए, या भारत राज्य की सीमा रेखा के भीतर एक विद्रोह जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई हो, कैसा विद्रोह? सशस्त्र विद्रोह, आर्म्ड रिवेलियन जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई हो, मारकाट अस्त्र शस्त्र का प्रयोग शुरू होने जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई हो, तो इनमें से तीनों में से कोई भी स्थिति अगर उत्पन्न हो गई है तो राष्ट्रपति को अनुच्छेद तीन सौ बावन ये पावर देता है कि वह राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कर दे। और जैसे ही राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा करता है, राष्ट्रीय आपात का डिक्लेरेशन करता है, नेशनल इमरजेंसी का वो डिक्लेरेशन करता है, भारतीय राज्य की व्यवस्था बदल जाती है। जो भारत में संघात्मक सिद्धांत अपनाया गया है, जो फेडरल फेडरल प्रिंसिपल को लिया गया है कि केंद्र और राज्य की भी शक्तियों का विभाजन है, वो अपने में काम करें, वो अपने में ये विभाजन खत्म हो जाता है। सभी विषयों पर काम करने का अधिकार केंद्र को मिल जाता है। सारे विषय चाहे सेंट्रल के हों चाहे स्टेट के हों, कंकरेंट पर है ही है, सारे विषयों पर हैंडल करने की ताकत, हैंडल करने की पावर सेंट्रल को मिल जाती है, ताकि सेंट्रल जो है, केंद्र जो है, ऐसी चुनौती से, ऐसे संकट का सरलता के साथ सामना करने के लिए अपने को सक्षम महसूस कर पाए। लेकिन जैसे ही स्थिति टलती है, फिर से फेडरल प्रिंसिपल को अपना लिया जाता है और संघ शक्तियों का विभाजन जो है वो फिर से काम करने लगता है। विभाजित विषयों पर अलग-अलग अपने निकायों को अपने अपने विषय पर काम करने का अधिकार फिर से बहाल हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद दो सौ पचास में इस बात का उल्लेख किया गया है कि यदि किसी समय तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह, war, external aggression and arm rebellion के बेस पर के आधार पर राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा की घोषणा करता है, तो ऐसी उद्घोषणा जारी रहने के दौरान राज्य सूची में दिए गए किसी भी विषय पर कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल को मिल जाती है। कानून बनाने की पावर राज्य को, राज्य केंद्र को मिल जाती है, संसद को मिल जाती है, केंद्रीय सरकार को मिल जाती है। ये प्रावधान किया गया अनुच्छेद दो सौ पचास में। तो इसका मतलब दो सौ पचास भी भारतीय संविधान का वो आर्टिकल्स है जो एक विशिष्ट परिस्थिति में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र को देता है। इसी प्रकार भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ बावन दो सौ बावन में क्या कहा गया है? अनुच्छेद दो सौ बावन में कहा गया है कि यदि दो या दो से अधिक राज्य केंद्र सरकार से अनुरोध करें, केंद्र सरकार से आग्रह करें कि मेरे बारे में राज्य सूची में दिए गए किसी विषय पर कानून संसद बनाए, तो ऐसी स्थिति में उन अनुरोध करने वाले राज्यों के लिए राज्य सूची में उल्लिखित किसी भी विषय पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र को प्राप्त हो जाती है। और इसमें यह भी सुविधा दी गई है कि इस प्रकार कुछ राज्यों के अनुरोध पर केंद्र द्वारा जो कानून बनाए गए हैं उन कानूनों को <clears throat> आगे चलकर अन्य राज्य भी एक संकल्प पारित कर कर करके एडॉप्ट कर सकते हैं, उन्हें स्वीकार कर सकते हैं और अपने यहां लागू कर सकते हैं। तो अनुच्छेद दो सौ बावन भी राज्य सूची में उल्लिखित विषयों पर कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल को देता है, कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल को प्रदान करता है। और वो विशेष स्थिति है कि स्वयं दो या दो से अधिक राज्य इस बात की पहल करें कि इनसे हमारे लिए सेंट्रल कानून बनाए, हमारे लिए संसद कानून बनाए। इसी प्रकार भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ तिरपन, टू फिफ्टी फोर भी वो अनुच्छेद है जो राज्य सूची में उल्लिखित किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति एक विशिष्ट परिस्थिति में सेंट्रल को प्रोवाइड करता है, केंद्र को प्रदान करता है। और दो सौ तिरपन में इस बात का जिक्र है, दो सौ तिरपन में इस बात का उल्लेख किया गया है कि अंतरराष्ट्रीय संधि तथा समझौते को क्रियान्वित करने के लिए राज्य सूची में उल्लिखित किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र को, केंद्र के पास होगी। आप जानते हैं कि अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो हमारे वैदेशिक संबंध होते हैं, हमारे प्रतिरक्षा के संबंध हैं, हमारे सामरिक संबंध हैं, हमारे राजनीतिक संबंध हैं, हमारे वैज्ञानिक संबंध हैं, हमारे स्पेस के संबंध हैं, हमारे सामाजिक संबंध, ये तमाम तरह के संबंध जो हमारे हैं अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो हम रखते हैं, जो दुनिया के दो सभ्य देश एक दूसरे से रखते हैं, और इन्हीं संबंधों के आधार पर दुनिया के तमाम बहुत सारे देश, तमाम देश एक दूसरे से मिलते हैं और अपना विकास करते हैं एक दूसरे के सहयोग के माध्यम से। तो इसी पहल के लिए दो सौ तिरपन में उद्देश्य है, क्योंकि अंतरराष्ट्रीय स्तर पर इन संबंधों की पहल करने की पावर या इंटरनेशनल रिलेशन रखने की पावर केवल सेंट्रल गवर्नमेंट में है। स्टेट को पावर नहीं दी गई है कि कोई स्टेट, कोई भारत का प्रोविंस जो है वो किसी विदेशी राज्य से किसी तरह कोई संबंध स्थापित करे। इस तरह का संबंध स्थापित करने की पहल केवल केंद्र को दी गई, सेंट्रल को दी गई है।
दो सौ तिरपन में स्पष्ट किया गया है कि अगर केंद्र सरकार अंतरराष्ट्रीय स्तर पर किसी तरह की कोई संधि समझौता करता है, करना चाहता है, और ऐसे संधि समझौता करने में राज्य सूची में दिया गया कोई विषय ऑप्टिकल्स बन रहा है, व्यवधान बन रहा है, <clears throat> दिक्कत खड़ी कर रहा है, तो चूंकि राज्य सूची में दिए गए विषयों पर सामान्यतया कानून बनाने की शक्ति राज्यों के पास है, फेडरल सिस्टम है, फेडरल प्रिंसिपल में यह बात कही गई है कि आप अपने पर काम करेंगे, आप अपने पर काम करेंगे, तो ऐसी स्थिति में कि भाई अंतरराष्ट्रीय संधि और समझौतों को क्रियान्वित कैसे किया जाए, उसे इंप्लीमेंट एग्जीक्यूट कैसे किया जाए, इसका एक इंतजाम किया गया संविधान निर्माताओं के द्वारा अनुच्छेद दो सौ तिरपन के माध्यम से। तो दो सौ तिरपन में प्रावधान कर दिया गया कि यदि अंतरराष्ट्रीय संधि या समझौता या अंतरराष्ट्रीय संबंध को बढ़ाने के लिए, उसे नियमित करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए संसद कोई कानून, क्या नाम है, कानून बना रही है। आप जानते हैं कि कोई भी हमारे संबंध जो होते हैं, कोई भी हमारे कार्यविधि होती है, तो वो उसकी शक्ति हमको मतलब कानून बना के ही हो सकती है, और कानून बनाने की शक्ति संविधान देता है। तो उसी तरह संविधान से शक्ति ग्रहण करते हुए संसद हमारे वैदेशिक संबंधों को नियमित और नियंत्रित करने के लिए या अंतरराष्ट्रीय संधि या समझौतों के क्रियान्वित करने के लिए कोई कानून बना रही है, <clears throat> और उस कानून को बनाने में स्टेट लिस्ट में सम्मिलित कोई विषय व्यवधान खड़ा कर रहा, ऑप्टिकल्स बन रहा है, बाधा बन रहा है, तो अनुच्छेद दो सौ तिरपन संसद को पावर देता है, संसद को अधिकार देता है कि उस व्यवधान को समाप्त करने के लिए जो व्यवधान राज्य सूची में दिया गया विषय खड़ा कर रहा है, उस विषय पर कानून संसद बना ले ताकि जो है उस व्यवधान को समाप्त किया जाए। मतलब उस व्यवधान को समाप्त करने के लिए जो अंतरराष्ट्रीय संधि और समझौते की पहल में बाधा बन रहा है, संसद राज्य सूची में दिए गए उस विषय पर कानून बना ले। तो इस प्रकार अंतरराष्ट्रीय संधियों और समझौतों को इंप्लीमेंट करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए राज्य सूची में दिया गया कोई विषय व्यवधान बन रहा है, तो ऐसे व्यवधान को शून्य घोषित करने के लिए, ऐसे व्यवधान को समाप्त करने के लिए <clears throat> संसद राज्य सूची में दिए गए किसी विषय पर कानून बना सकती है। इसी प्रकार संविधान का वो महत्वपूर्ण अनुच्छेद जो राज्य सूची में दिए गए विषयों पर एक विशिष्ट परिस्थिति में कानून बनाने की शक्ति संसद को देता है, और वो है कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 356, तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन भारतीय संविधान का एक बड़ा चर्चित अनुच्छेद है और जिसको लेके संविधान निर्मात्री सभा के समक्ष ही बड़ी हार्ड टॉक हुई थी, इसको उसको लेके बड़ी आशंका व्यक्त की गई थी। संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को स्पष्टीकरण दिया गया, देना पड़ा था कि इस, इस अनुच्छेद का प्रयोग समटाइम्स, कभी-कभी किसी विशेष स्थिति में ही किया जाएगा। शेष स्थितियों में अनुच्छेद 356 जो है वो भारतीय संविधान में एक निष्क्रिय, एक पैसिव आर्टिकल के रूप में बना रहेगा। संविधान के संविधान की किताब के पृष्ठों में एक निर्जीव अक्षर के रूप में बना रहेगा, यह कल्पना की गई थी, लेकिन यह कल्पना निर्मूल साबित हुई, निराधार साबित हुई। जिस प्रकार से जिस अनुच्छेद को संविधान में एक निर्जीव अनुच्छेद बने रहने की कल्पना की गई थी, संविधान लागू होने के बाद उसी अनुच्छेद का प्रयोग सौ वर्ष, सौ बार से ज्यादा किया जाना, ये अपने में एक विशेष मतलब मना स्थिति पैदा करता है, क्योंकि उन्हें शंका थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कोई इसका बेजा इस्तेमाल किया जा सकता है, खासकर ऐसी परिस्थिति में जब केंद्र में किसी और दल की सरकार हो और प्रांतों में किसी और दल की सरकार हो, तो इसका एक बेजा इस्तेमाल हो सकता है। ये आशंका उन्हें तभी थी। खैर, इस पर आम सहमति बनाते हुए इस प्रकार की मतलब एक विचारधारा, आइडियोलॉजी पर एक कह लीजिए कंसेंसस बनाते हुए कि सामान्य स्थिति में इसका प्रयोग नहीं होगा बल्कि केवल विशेष स्थितियों में किया जाएगा, और 356 को संविधान में शामिल किया गया। तो 356 में कहा गया है कि संवैधानिक तंत्र की विफलता की स्थिति में, जिसे आप सामान्य बोलचाल की भाषा में राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं, 356 में कहा गया है कि यदि किसी राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति को यह संसूचित करे अथवा राष्ट्रपति का अपना निजी समाधान हो जाए, उसका स्वयं का समाधान हो जाए कि भारतीय संघ के किसी राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के तहत नहीं चल रही है, मतलब किसी राज्य में संविधान फेल्योर कर गया है, संविधान विफल हो गया है, उस राज्य की सरकार संविधान की धज्जियां उड़ाते हुए अपने निजी हित में पावर का इस्तेमाल कर रही है, अपने परिजनों के हित में पावर का इस्तेमाल कर रही है, न कि संविधान के तहत चल रही है, तो 356 ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति को पावर देता है, राष्ट्रपति को शक्ति प्रदान करता है कि उस राज्य के शासन प्रशासन को संवैधानिक प्रावधानों के तहत पटरी पर लाने के लिए कुछ समय के लिए उस राज्य का शासन राष्ट्रपति अपने हाथ में ले ले।
मतलब राष्ट्रपति को तीन सौ छप्पन पावर देता है कि ऐसे राज्य जिनमें प्रशासन जो है संविधान के प्रावधानों के तहत नहीं चल रहा है, वहां संवैधानिक तंत्र की विफलता की घोषणा कर दे। संवैधानिक तंत्र की विफलता की घोषणा करते हुए उस राज्य की शक्ति अपने हाथ में ले ले, राष्ट्रपति अपने हाथ में ले ले। इसीलिए इसे सामान्य बोलचाल की भाषा में राष्ट्रपति शासन कहा जाता है, प्रेसिडेंट रूल कहा जाता है, क्योंकि उस राज्य का शासन राष्ट्रपति जो है वो अपने हाथ में ले लेता है। और जैसे ही उस राज्य में तीन सौ छप्पन के तहत संवैधानिक तंत्र की विफलता की घोषणा करता है, तो उस राज्य के संबंध में राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति संसद जो है वो राष्ट्रपति को डेलीगेट कर देती है। राष्ट्रपति चाहे तो कुछ केंद्रीय प्राधिकारियों से भी उस पर कानून बना ले। तो किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता की स्थिति में भी उस राज्य के लिए राज्य सूची में उल्लिखित किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति संसद को मिल जाती, केंद्र को मिल जाती है, सेंट्रल को मिल जाती है। तो भारतीय संविधान के ये पांच अनुच्छेद ऐसे हैं, अनुच्छेद दो सौ उनचास, अनुच्छेद दो सौ पचास, अनुच्छेद दो सौ बावन, अनुच्छेद दो सौ तिरपन तथा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, जो विशिष्ट आधारों पर, भिन्न भिन्न आधारों पर राज्य सूची में दिए गए किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति संसद को प्रोवाइड करते हैं। ये भारतीय संविधान के वे अनुच्छेद हैं जो राज्य सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र को प्रदान करते हैं, केंद्र को प्रोवाइड करते हैं। तो ये प्रावधान किया गया है राज्य सूची में। ये राज्य सूची में जो विषय दिए गए हैं उन पर वो कौन सी परिस्थितियां हैं जिन परिस्थितियों में कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल को मिल जाती है, केंद्र को मिल जाती है। तीसरी जो अनुसूची दी गई है उसे हम समवर्ती सूची के नाम से जानते हैं, कंकरेंट लिस्ट के नाम से जानते हैं। और आप ये जानते हैं कंकरेंट लिस्ट की जो अवधारणा है, समवर्ती सूची का जो विचार है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लाया गया। तो समवर्ती सूची में ऐसे विषयों का उल्लेख किया गया है जिनके बारे में सामान्य अंडरस्टैंडिंग है कि समवर्ती सूची में ऐसे विषय दिए हैं जिन पर आ, कानून जो बने उस कानून की समरूपता पूरे देश के लिए एक ही हो। ऐसी समवर्ती सूची में ऐसे विषयों का उल्लेख है जिनके बारे में माना जाता है कि पूरे देशों में, पूरे देश में कानूनों की एकरूपता हो, यूनिफॉर्मिटी हो।
कुछ विषय ऐसे हैं जिनके बारे में ये मतलब है, ये महसूस होता है कि ये विषय, इन विषय के लेके जो कानून हो वो पूरे देश में एक समान लागू किए जाएं, ताकि देश में समरसता समरसता बनाई जा सके, समरसता को बनाए रखा जा सके। तो उन्हीं विषयों को जिनके बारे में पूरे देश में एक रूपता आ, आ, को आ, महसूस किया गया, उन्हें समवर्ती सूची में लिस्टेड किया गया। यूं समझें आप कि समवर्ती सूची में ऐसे विषयों का उल्लेख किया गया जिनकी प्रकृति, जिनका स्वरूप, जिनका नेचर समय, काल और परिस्थिति के अनुसार बदलता रहता है। भाई संघ सूची में विषय है उस पर केंद्र कानून बनाएगा, वो राष्ट्रीय महत्व के हैं। राज्य सूची में राज्य बनाएगा, वो स्थानीय महत्व के हैं। समवर्ती सूची में ऐसे विषय हैं जिनके बारे में महसूस किया गया, देखा गया कि इनकी प्रकृति जो है वो समय समय पर केंद्रीय और स्थानीय मतलब बदलती रहती है। कभी राष्ट्रीय महत्व के लगने लगते हैं, कभी स्थानीय महत्व के। तो इसके लिए ये नई सूची ऑस्ट्रेलिया से लाई गई, चलो इनको इसमें रख दो। जब इनकी महत्ता राष्ट्रीय होगी तो उस पर कानून संसद बना लेगी, और जब उनकी महत्ता स्थानीय होगी तो उस पर कानून राज्य विधान मंडल बना लेंगे। इसीलिए समवर्ती सूची में दिए गए विषयों पर केंद्र और राज्य दोनों को कानून बनाने की शक्ति दी गई। मूल संविधान में समवर्ती सूची में कुल सैंतालीस विषयों का प्रावधान किया गया था। वर्तमान में इस सूची में कुल बावन विषय दिए गए हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि राज्य सूची के पांच विषयों को शिक्षा, वन, जंगली जानवर, पक्षियों की रक्षा, माप तोल, परिवार नियोजन और जनसंख्या नियंत्रण, इन पांच विषयों को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा समवर्ती सूची में अंतःस्थापित कर दिया गया, उसको यहां इंसर्ट कर दिया गया, लिहाजा सैंतालीस संख्या बावन हो गई। अब समवर्ती सूची में दिए गए विषयों पर कानून बनाने की शक्ति संसद तथा राज्य विधानमंडल दोनों को दी गई है। इस सूची में उन विषयों को रखा गया है जिनके बारे में सामान्यतया माना जाता है कि पूरे देश में कानूनों के संबंध में एक रूपता होनी चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, सिमिलरिटी होनी चाहिए। अब संविधान के अनुच्छेद, संविधान के आर्टिकल 254 में इस बात का प्रोविजन किया गया है कि समवर्ती सूची में दिए गए विषय पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन यदि दोनों के द्वारा केंद्र मतलब सेंट्रल और स्टेट दोनों के द्वारा समवर्ती सूची में दिए गए किसी विषय पर बनाए गए कानून में अंतर्विरोध प्रतीत होता है दोनों में विरोध प्रतीत होता है, दोनों में असंगतता प्रतीत होती है, तो केंद्र द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा, राज्य द्वारा बनाया गया कानून मान्य नहीं होगा। लेकिन यहीं पर एक और परिस्थिति की कल्पना की गई है, एक और परिस्थिति का प्रावधान किया गया है कि यदि कोई राज्य समवर्ती सूची में उल्लिखित किसी विषय पर कानून बनाने के पूर्व राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति प्राप्त कर ले, राष्ट्रपति से अनुमति ले ले, राष्ट्रपति से पूछ ले, तो ऐसी स्थिति में बेशक समवर्ती सूची में दिए गए किसी विषय पर राज्य द्वारा बनाया गया कानून केंद्र द्वारा बनाए गए कानून से भिन्न है, अलग है, असंगत है, लेकिन उस राज्य में वही कानून लागू होगा। तो ये सारा प्रावधान किया गया है मतलब समवर्ती सूची में। तो आपने देखा कि सातवीं अनुसूची का संबंध जो है वो केंद्र और राज्य के संबंध में तीन सूचियों से है, जिसमें संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची शामिल है। संघ सूची में कैसे विषय दिए गए हैं, उन पर कानून बनाने की शक्ति किस किस को दी गई है, राज्य सूची में कौन विषय दिए गए हैं, उनमें कैसे विषय रखे गए हैं, उनका नेचर क्या है, और आ, उन पर कानून बनाने की शक्ति किसको किसको दी गई है, किन विशेष परिस्थितियों में दी गई है। इसी प्रकार समवर्ती सूची जो ऑस्ट्रेलियाई संविधान से लाई गई, ऑस्ट्रेलियाई राज्य व्यवस्था से लाके भारतीय संविधान में शामिल की गई, उसमें कैसे विषय रखे गए हैं, उन विषयों पर कानून बनाने की शक्ति किसको किसको है, और अगर दोनों द्वारा बनाए बनाए गए कानून में क्लैश होता है तो किसे मान्यता दी जाती है, किसके कानून को माना जाता है, किसको खारिज कर दिया जाता है। तो इन सारे डिटेल्स को, इन सारे विवरण को भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। और सातवीं अनुसूची को आप जानते हैं कि भारत में फेडरल सिस्टम का, फेडरल प्रिंसिपल का एक कैरेक्टर माना जाता है, उसका एक प्रकार माना जाता है। ठीक है भाई, तो आज हम यहीं पर रुकते हैं और नेक्स्ट हम फिर मिलेंगे और उस पर चर्चा आगे की अनुसूचियों के बारे में करेंगे। और Unacademy के बारे में एक हम जानकारी आपको दे दें कि Unacademy जो है वो एक समिट 2.0 के नाम से आयोजित कर रही है। <clears throat> ये 20 और 21 फरवरी 2021 को। तो इसमें इस, ये दो दिन का एक समिट है, दो दिन का एक कॉन्फ्रेंस है। इसमें 70 स्पीकर्स होंगे, 20 टॉक्स और डिस्कशंस होंगे और 32 जो है 22 इसमें वर्कशॉप किए जाएंगे। Unacademy अभी हाल ही में एक कम्बैट प्रोग्राम भी लॉन्च की है और जिसके तहत वो 60 क्वेश्चन के 60 के लिए 60 मिनट का एक क्विज कंटेस्ट जो है वो मतलब का प्रोग्राम किया गया है, उसे मतलब एक अरेंज किया गया है, जिसमें जो भी इस कंटेस्ट का विजेता होगा उसे Unacademy की तरफ से विभिन्न कोर्सों में कुछ सुविधाएं, कुछ छूट, सहूलियत, डिस्काउंट प्रदान किया गया है। और इस क्विज कंटेस्ट का आयोजन जो है वो 28 फरवरी को 11 AM मतलब 11 बजे, प्रातः 11 बजे इसका आयोजन <clears throat> किया जाएगा। अब इस कमबैक प्रोग्राम का जो भी इस इसका इसे एक स्कॉलरशिप टेस्ट आपका कह लें, India largest weekly scholar test for UPSC। तो ये जो स्कॉलर टेस्ट का आयोजन किया गया है इसमें जो विनर्स होंगे उन विनर्स की कैटेगरी बनाई गई है। कैटेगरी का मतलब है कि इसमें से जिनकी रैंक 1 से 3 के बीच होगी उनकी कंप्लीट फीस माफ कर दी जाएगी। इनमें से जिनकी रैंक 4 से 10 के बीच होगी उनकी 75% फीस माफ कर दी जाएगी। इनमें से जिनकी रैंक 11 से 50 के बीच होगी उनकी 50% फीस ऑफ हो जाएगी। इनमें से जिनकी रैंक 51 से 500 के बीच होगी उनकी 25% फीस माफ कर दी जाएगी। तो ये बड़ी सुविधा प्रदान की गई है Unacademy के द्वारा। जो भी इसमें विनर्स होगा, जो भी विजेता होगा या जो भी इन रैंकिंग में से किसी रैंकिंग के अंतर्गत आएगा उसे भिन्न भिन्न सुविधाएं दी जाएंगी। 75% की छूट, 50% की छूट और 25% की छूट या पूरी छूट, ये सुविधाएं उन्हें मिल सकेंगी। ठीक है भाई, थैंक यू। यदि आपको lecture अच्छा लगा हो तो आप Unacademy को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके साथ इन प्रोग्राम के लिए जुड़ सकें। Thank you so much.